एक चीज़ के बारे में मैं आपसे साफ बात करना चाहता हूँ। वचन का स्रोत स्वामी है, वही बीज है स्त्री का। बहुत ही ध्यान से सुनिए। एक जवान व्यक्ति के रूप में मैंने जो महान प्रकाशन पाया वह यह सच्चाई है कि बाइबल एक प्रकाशन है। यह यीशु मसीह सर्वशक्तिमान परमेश्वर का प्रकाशन है। बाइबल की हर किताब उत्पत्ति से प्रकाशित वाक्य तक एक सत्य है। एक व्यक्ति के बारे में आपके पास बाइबल की हर किताब सर्वसामर्थी परमेश्वर के पुत्र को प्रकट करती है। निर्गमन में हम परमेश्वर के बारे में कुछ अद्भुत देखते हैं। हम उसे मेमने के रूप में देखते हैं। हमें यह समझना होगा, हर समय जब आप वचन पढ़ते हैं आप मसीह को देखते हैं, वही फसल का मेमना है। परमेश्वर को समझें। इस किताब का कोई अर्थ नहीं होगा। आप वचन में आगे देखिए, आप परमेश्वर की कहानी पढ़ेंगे, जैसे कि यूसुफ की कहानी, उसका कोई अर्थ नहीं बनता जब तक उसमें यीशु को ना देखें। यह उसका प्रकाशन है। वही वह पुत्र है जिसे उसका पिता प्यार करता था, जिसके उसके भाई उससे नफरत करते थे। वही वह पुत्र है जिसे गड्ढे में फेंका गया। वह मृत्यु जो दिखाया गया है यूसुफ के रूप में, यूसुफ की कहानी का अ-, कोई अर्थ नहीं बनता जब तक आप यीशु को ना देखें। अब जवान लोग जो बाइबल स्कूल में जाते हैं उन्हें एक सरल सच्चाई जाननी चाहिए। पूरी बाइबल एक बीज की कहानी है, स्त्री का बीज। याद रखिए, उत्पत्ति तीन में जब आदमी ने परमेश्वर के विरोध में पाप किया, जब पाप उसके दिल में आया, परमेश्वर ने आकर उसे खून से भीगा हुआ चमड़ा पहनाया। वह चमड़ा हो सकता था कि मैंने कहा परमेश्वर ने पहले बलिदान चढ़ाया और परमेश्वर ने अंतिम बलिदान चढ़ाया उसके पुत्र का। उसने आदम और हव्वा को खून से भीगा हुआ चमड़ा पहनाकर छुटकारे की घोषणा की। छुटकारे के बारे में कहें तो परमेश्वर ने आदम को लूसीफर का ओहदा दिया था, लूसीफर जिसे आज हम शैतान कहते हैं। जब वह गिरा स्वर्ग से, याद रखिए लूसीफर महिमा में सबसे सामर्थी स्वर्गदूत था। वह एक करूब था, साथ ही वह एक प्रधान दूत था। और परमेश्वर के वचन में दूत के पांच विभागन हैं। साराप जो यशायाह में है, फिर करूब है, हिजकल में फिर जीवित प्राणी और प्रकाशित वाक्य में प्रधान स्वर्गदूत, यह भी प्रकाशित वाक्य में है और स्वर्गदूत। यह दूत सामर्थ्य और महिमा में अद्भुत है। बाइबल कहती है कि प्रभु ने उसे सारी पृथ्वी पर अधिकार दिया था। पूरी पृथ्वी का एक तिहाई स्वर्गदूत उसके अधिकार में थे और उसका काम था कि परमेश्वर का वचन लेकर आए और उस समय के पृथ्वीवासियों के पास और उन वासियों की स्तुति लेकर प्रभु को सौंप दे। पर लेकिन यहेजकेल कहता है कि इस लेन देन में वह भ्रष्ट हो गया, मतलब परमेश्वर का वचन वासियों को देने की बजाय उसे भ्रष्ट कर दिया। उसने वचन को भ्रष्ट कर दिया। वचन कहता है कि उसने झूठ कहा जो स्तुति परमेश्वर की थी उसने खुद के लिए रखी। वह इतना सामर्थ्य हो गया और सर्वशक्तिमान परमेश्वर से जन जलन रखने लगा। स्वर्ग पर मानो हमला किया। हम यशायाह चौदह में यही पढ़ते हैं, भोर के चमकने वाले तारे लूसीफर, तू कैसे आकाश से गिर पड़ा? तू जो जाति जाति को हरा देता है, तू कैसे काट कर भूमि पर गिराया गया? और उसकी यही दशा थी, यही प्रतिफल था, क्योंकि तू मन में तो कहता था कि मैं अपना सिंहासन, जब वह राजा था, परमेश्वर के सिंहासन के ऊपर, मतलब वह पृथ्वी पर ही था, बादलों के ऊपर सर्वोच्च के तारागण से अधिक ऊंचा करूंगा। लेकिन परमेश्वर ने उसे स्वर्ग से नीचे फेंक दिया। इसलिए हम पढ़ते हैं कि उसने कहा कि मैंने शैतान को चमकते तारे के तरह गिरते देखा, वह पृथ्वी पर गिरा। यह पहला कदम था। आप कहेंगे पहला कदम, सुनिए, वह पृथ्वी पर आया, परिणाम स्वरूप पृथ्वी नाश हुई। इसलिए हम उत्पत्ति एक दो में पढ़ते हैं कि पृथ्वी सुनसान और बेडौल थी और गहरे जल पर अंधेरा था, मतलब कि वह बेडौल थी। यह शब्द इब्रानियों में ये कहते हैं इसे। कुछ शिक्षक विश्वास करते हैं इसका अर्थ था, कुछ शिक्षक विश्वास करते हैं कि यह बनाया गया। मैं विश्वास करता हूँ पृथ्वी बनाई गई। सुनसान पृथ्वी सुनसान बेडौल थी, गहरे जल पर अंधेरा था और बनाया गया। यह शब्द सारा चित्र बदल देता है। अगर हम विश्वास करते हैं कि यह शब्द था तो पृथ्वी छः हज़ार साल पुरानी है। यह नहीं हो सकता, लेकिन पृथ्वी बनाई गई थी। संसार बेडौल यानी किसी के कारण ऐसी बनी थी, क्योंकि परमेश्वर गड़बड़ी बनाने वाला परमेश्वर नहीं है। उत्पत्ति एक एक सिद्ध थी। आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की रचना की। यशायाह अध्याय पैंतालीस कहता है, प्रभु कुछ भी व्यर्थ नहीं बनाता, यानी परमेश्वर ने जो बनाया वह सिद्ध था। वचन चित्र है। गड़बड़ी का और विनाश का यह कैसा हुआ, कैसे हुआ ये? लूसीफर के पतन के द्वारा। और पृथ्वी सुनसान और बेडौल थी और गहरे जल पर अंधेरा था। इब्रानी में कहा गया है कि इब्रानियों में यह कहा गया है कि पृथ्वी इतनी गड़बड़ी में थी कि उसका आकार ही नहीं था, कि पूरी तरह से बेडौल थी। इब्रानी में इसका अर्थ है कि पूरी तरह से बेडौल। उस पर बाढ़ थी, क्योंकि जब परमेश्वर आया तब उसने पृथ्वी पहले जैसे की। उसने पहले वातावरण सही किया, उसने पानी में विभाजन किया, याद है ना? फिर उसने भूमि के जल को एक जगह जाने के लिए कहा, सूखी भूमि प्रकट हो गई, यानी पहले वह ढकी थी। देखिए यही हुआ। सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने जब लूसीफर नीचे गिराया गया, उसने हमारी पृथ्वी को नाश किया।
और पृथ्वी में बाढ़ आई और स्वर्ग को उस समय सील किया गया। उसके बारे में अय्यूब अध्याय नौ उसका वचन पाँच में आगे बताया गया है। जब परमेश्वर ने पृथ्वी को सही बनाया, मैं आपको इतिहास बता रहा हूँ ताकि आप इसे समझ सकें। जब परमेश्वर ने पृथ्वी को सही किया, उसने एक मनुष्य बनाया, अपने ही स्वरूप और अपने ही समानता में। उसका नाम आदम रखा। आदम का अर्थ है मिट्टी। आदम का नाम मिट्टी था। परमेश्वर ने उसे यही कहा, आदम का मतलब मिट्टी। इसका अर्थ यही है। पृथ्वी पर जब परमेश्वर ने मनुष्य बनाया, आओ हम मनुष्य को अपने स्वरूप में बनाएं, हमारी समानता में। पहली बार किसी प्राणी को परमेश्वर ने अपनी ही समान बनाया। अब परमेश्वर कुछ अद्भुत कहता है कि यह अब अधिकार रखेगा। उसे सामर्थ्य दी सारी पृथ्वी पर, उसे उसका अधिकारी बनाया जो पहले लूसीफर था, जो उसका अधिकारी था। उसकी मदद के लिए उसे पत्नी दी ताकि अधिकार रखे। और फिर कुछ होता है जो शैतान पहले से ही इस पृथ्वी पर था, वह सांप का शरीर लेता है और स्त्री के पास जाता है और कहता है, प्रभु कहता है कि शत्रु का हर हमला एक सवाल है। आज भी यही है। जरा देखिए, जब वह प्रभु के पास आता है, यदि तू परमेश्वर का पुत्र है, एक सवाल। हर परीक्षा एक सवाल है। मैंने जो कहा उसे कभी ना भूलिए। अवश्य यह सामर्थ्य है, यह सब बाइबल में है। जब वह स्त्री को भ्रमित करता है, मनुष्य पाप में गिर जाता है, अपना स्थान और अधिकार खोकर उसे शत्रु को देता है। वह अभी भी दूसरे आकाश में है। याद रखिए, तीन आकाश हैं, वचन में बताए गए हैं। पहला आकाश यह वातावरण और यह उत्पत्ति अध्याय एक में है, और दूसरा आकाश इफिसियों अध्याय छः में, और तीसरा आकाश दूसरा कुरिन्थियों में है, अध्याय बारह में पौलुस जिसके तीसरे आकाश के बारे में जिक्र करता है। परमेश्वर तीसरे आकाश में है, शैतान आज भी दूसरे आकाश में है, जहाँ पर प्रधानता और अधिकार इस पर राज करते हैं। प्रकाशित वाक्य में यह उस दिन के बारे में बताता है जब परमेश्वर के पवित्र स्वर्गदूत लड़ेंगे शैतान के दूतों से और उन्हें हरा देंगे। शत्रु के सारे दूत भूमि पर गिर जाएंगे। भलाई के लिए यह परमेश्वर के दूसरे आगमन से पहले होगा। चलिए पिछले बातों को मैं फिर से बताता हूँ ताकि इन सबको एक साथ जोड़कर देखें। जब आदम गिर गया, परमेश्वर अपने दोस्त से मिलने आया। उसने कहा, तू कहाँ है? परमेश्वर देख सकता था कि वह कहाँ है शरीर रूप में, पर पूछा कि तू कहाँ है आत्मिक रूप में, तू कहाँ है? वह झाड़ी से बाहर आता है और उसे अपनी नंगनता पता चलती है पाप के कारण। इससे क्या पता चलता है? जब तक परमेश्वर की महिमा उस पर थी, वह केवल परमेश्वर के बारे में सचेत था। वह केवल परमेश्वर के बारे में सचेत था। इसलिए जब परमेश्वर की महिमा आप पर आती है, आप खुद के बारे में दृष्टि खो देते हैं। जिस पल वह महिमा चली गई, वह खुद के बारे में देखने लगा। परमेश्वर की महिमा आपको मिटा देती है। यहाँ मूसा है जो चालीस दिन तक परमेश्वर की उपस्थिति में रहता है।
परमेश्वर की महिमा उस पर चमकने लगती है, वह खुद के बारे में भूल जाता है। यह सच्चाई भी भूल जाता है कि अब उसका चेहरा चमक रहा है। और वचन कहता है कि उसने कुछ ना कहा, यह सामर्थ्य है। उसने कुछ ना कहा, क्यों? क्योंकि उसे परमेश्वर की महिमा उस पर थी, यानी वह बाहर से आता है यह जानते हुए कि क्या हुआ, खुद के बारे में भूल गया। परमेश्वर की महिमा हमेशा यही करती है। जब महिमा चली जाती है तो आप केवल खुद को देखते हैं। आदम के साथ यही हुआ, उसने खुद की नंगाई देखी। अब परमेश्वर न्याय करता है। यह सब उत्पत्ति तीन में लिखे हुए हैं। उनमें से एक वह सांप से कहता है, ध्यान दीजिए, वह कहता है, स्त्री का बीज तेरा सिर कुचलेगा, यानी मसीह तुझे नाश करेगा, तू उसकी एडी को डसेगा, यानी क्रूसीकरण करना। आप इसे समझ रहे हैं ना? शत्रु एक योजना के साथ आता है। वह कहता है कि मैं इसे नहीं होने दूंगा, मैं इस बीज को आने नहीं दूंगा। उसने क्या किया? उसने कुछ दूतों को स्त्रियों के साथ सोने के लिए भेजा कि मनुष्य जाति को दुष्ट करे, मसीह के आने में रुकावट डाले। यह दूसरी बाढ़ का कारण था, नूह की बाढ़। जब बाइबल कहती है केवल नूह ही धर्मी था। धर्मी शब्द का अर्थ है शुद्ध। भ्रष्टता ने स्वर्गदूतों की मिलावट नहीं थी। यह अर्थ था, आप इसे समझ रहे हैं ना? केवल वही मनुष्य था जिसमें आदमी का बीज था, क्योंकि अब सारी मनुष्य जाति भ्रष्ट हो चुकी है। आदम और स्वर्गदूतों के द्वारा कि मसीह के आगमन को रोके, परमेश्वर ने नूह को बचाया ताकि स्त्री के बीज को बचा सके। तो आप सब शांत हैं। उसने नूह को बचाया ताकि बीज बचा रहे। बीज आदम में था।
हे दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी वाले बटन को दबाना मत भूलना ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस ना हो। मैं इस चैनल पर आपके लिए पोस्टर, prophet, pastor उन सब की गवाहियाँ और उनके प्रचार लेकर आऊँगा कि परमेश्वर उनसे कौन से काम लिए, उन्होंने ऐसा क्या किया, परमेश्वर उनकी ज़िंदगियों में क्या किया। मैं इस चैनल पर आपके लिए लेकर आऊँगा, चाहे वो पास्टर किसी भी देश से क्यों ना हो। और आखिरी और ज़रूरी बात, इस चैनल को अपने मसीह भाई बहनों और अपने चर्च के लोगों के साथ बांटना मत भूलना ताकि वे सब मसीह में बढ़ते जाएं और विश्वास में बढ़ते जाएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले हफ्ते। अलविदा।